Hello friends, आपका यूनिक डिश में बहुत बहुत स्वागत है। आज यूनिक डिश में मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ सिर्फ एक कटोरी सूजी से बना बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता की recipe. ये नाश्ता बहुत ही कम समय में और सिर्फ घर के ही सामानों से बनकर तैयार हो जाता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स चलिए बिना देरी किए झटपट से इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी सूजी। सूजी बारीक मोटी कोई सा भी आप ले सकते हैं। अब हमें लेना है मिक्सर का जार और उसमें इस सूजी को डाल देना है। सूजी डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच दही। दही डालने के बाद अब इसमें डालेंगे एक कटोरी पानी। तो जिस कटोरी से हमने नाप कर सूजी ली थी उसी कटोरी से नाप कर एक कटोरी पानी लेंगे। अब इसे इस सूजी में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच तेल। तेल आप जो डेली इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं। अब हमें इसे एकदम बारीक सा पीस लेना है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ सूजी को पीस ली है, इसे निकालेंगे किसी बड़े बाउल में। अब यहाँ मिक्सर के जार में काफ़ी सारा सूजी का पेस्ट लगा हुआ है, तो इसे चम्मच की हेल्प से अच्छे से निकाल लेंगे। अब इस सूजी के पेस्ट में डालेंगे आधा छोटे चम्मच कच्चा जीरा और आधा छोटे चम्मच पिसी हुई चीनी। चीनी डालने से नाश्ता हमारा एकदम शाइनी टेस्ट का बनता है, तो आप चीनी इसमें ज़रूर से डालें। अब डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस नाश्ते में नमक और चीनी डालने से इस नाश्ते का टेस्ट एकदम ब्रेड जैसे लगता है। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटे चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से नाश्ता हमारा एकदम फूला फूला स्पंजी बनता है। तो फ्रेंड्स आप इसे सिर्फ आधा चम्मच ही डालें, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना डालें। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब ये सूजी का बैटर नाश्ता बनाने के लिए एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब हमें लेनी है इस तरह की छोटी सी थाली। आप चाहें तो इस नाश्ते को कटोरी में भी बना सकते हैं। फिर इसमें ऑयल लगाकर इसे चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस कर लेना है, ताकि नाश्ता बनाते समय इसमें चिपके नहीं। ऑयल लगाने के बाद इस थाली के बीचों बीच में इस बैटर को डालेंगे तो ये अपने आप ही चारों तरफ से अच्छे से फैल जाएगा। तो मैंने यहाँ सारे बैटर को इस थाली में डाल ली है। अब इसे एक से दो बार इस तरह से टेप टेप करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर एक बड़े बर्तन में एक से डेढ़ गिलास पानी रखकर इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। अब इस पानी में इस तरह का एक स्टैंड रख लेंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप इसमें कटोरी भी रख सकते हैं। अब यहाँ पानी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इस बैटर वाली थाली को इसके बीचों बीच में रख देंगे।
अब इसके ऊपर चारों तरफ़ से थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसे छिड़कते हुए डालेंगे। हमने इस बैटर में लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है तो इस तरह से छिड़कते हुए लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे नाश्ता हमारा दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी चटपटा लगेगा। अब इसके ऊपर डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने बैटर में भी डाला है। इसे भी इस तरह से छिड़कते हुए डालेंगे। नमक और लाल मिर्च डालने के बाद अब इसे किसी बड़े बर्तन से ऊपर से अच्छे से ढक लेंगे। अब यहाँ गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई के बीच में कर लेंगे और 10 से 12 मिनट तक इसे अच्छे से पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब इसे पकते हुए 10 से 12 मिनट का समय हो चुका है। अब इसे चेक कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कि नाश्ता हमारा पकने के बाद एकदम फूला फूला सा दिखाई दे रहा है। अब इसे चाकू की हेल्प से चेक कर लेंगे। अगर बेटर नहीं लग रहा है तो इसका मतलब ये अच्छे से पक चुका है। अब इसे इसमें से बाहर निकाल लेंगे और फिर इसे थोड़ी देर तक ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ नाश्ता हमारा एकदम ठंडा हो चुका है तो इसे चाकू की हेल्प से इसके किनारे से छुड़ा लेंगे। इस नाश्ते को गरम-गरम में ना निकालें, नहीं तो नाश्ता हमारा टूट सकता है। अब यहाँ चाकू को घुमाते हुए इसके किनारे को अच्छे से छुड़ा लेंगे तो ये बिल्कुल भी टूटेगा नहीं और बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अब लेंगे एक बड़ा सा प्लेट और उसमें इसे रखकर इसके पीछे से थोड़ा सा टेप टेप करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अब मैंने इसे प्लेट में से बाहर निकाल लिया है। अब आप देख सकते हैं कि नाश्ता हमारा कितना फूला फूला और स्पंजी दिखाई दे रहा है। अब इसे चाकू की हेल्प से कट कर लेंगे। आप चाहें तो पिज़्ज़ा कटर से भी इसे कट कर सकते हैं और आप इसके पीसेज को अपने अनुसार छोटा या बड़ा भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ इसके सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब चलते हैं इसे फ्राई करने। आप चाहें तो इस नाश्ते को बिना फ्राई किए भी खा सकते हैं। बिना फ्राई किए भी ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और चटपटा लगता है। तो हम इस नाश्ते को कम तेल में बना रहे हैं तो उसके लिए हम इसे सेलो फ्राई करेंगे। तो हमने यहाँ पैन में ली है दो छोटे चम्मच तेल और इसे चारों तरफ़ से अच्छे से फैला लेंगे। तो जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो अब इस नाश्ते के जितने पीसेज इस पैन में आएँगे उतने पीसेज को हम इसमें डाल देंगे। नाश्ते को पैन में डालने के बाद इसे हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करते रहें ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और जब नाश्ता हमारा एक तरफ़ से क्रिस्पी हो जाए तो इसे पलट कर दूसरी तरफ़ से भी इसे फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ बाकी नाश्ते को भी सेम प्रोसेस से उलट पुलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसे बीच बीच में इस तरह से हल्के हाथों से प्रेस करते रहें ताकि सारा नाश्ता एक जैसे क्रिस्पी हो जाए। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ नाश्ते को उलट पुलट करते हुए दोनों तरफ़ से इसे क्रिस्पी कर लिया है। आपको इसकी आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कि नाश्ता हमारा कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। तो अब इसे निकाल लेंगे।
अब यहाँ बाकी बचे हुए नाश्ते को भी सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सारे नाश्ते को फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। नाश्ता सर्व करने के लिए तैयार हो चुका है। तो अब आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक कटोरी सूजी से बना एकदम चटपटा और स्पंजी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको आज की recipe कैसी लगी? अगर अच्छी लगे तो इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने recipe बनाई तो आपको recipe कैसी लगी।